Dear student, welcome again. So आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आपका जो एग्ज़ाम का शेड्यूल आया है उसके बारे में। देखिए, अगर आप CUET UG का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपके कई सारे पेपर इस साल जो है वो ऑफलाइन मोड में करवाए जा रहे हैं, कई सारे पेपर आपके ऑनलाइन मोड में भी है। लेकिन अगर हम लोग बात करें तो ज़्यादातर पेपर को इस साल क्या कर दिया, ऑफलाइन मोड में कर दिया है। मीन्स आपको ओएमआर सीट वगैरह मिलेगी। अगर आपको नहीं पता है कि ऑफलाइन एग्ज़ाम कैसे होता है तो उसके लिए भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो दूंगा जिसमें आपको डिटेल से डेमो के फॉर्मेट में बताऊंगा कि कैसे ऑफलाइन एग्जाम होता है। फिलहाल हम लोग समझ लेते हैं इस वीडियो में कि जो है ऑफलाइन किन किन सब्जेक्ट का पेपर होगा, कब कब होगा, वो सब कुछ मैं आपको बहुत ही अच्छे से समझाने का प्रयास करूंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा वॉच करिए। आपके जो पेपर है वो 15 मई से ही स्टार्ट होंगे, जैसा कि इन्होंने पहले बताया था। उसमें कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिला है। जो भी डेट चेंज हुई थी वो हमने आपको पहले ही बता रखी है। सो, यहाँ पर ये देखिए, ये जो शेड्यूल आप देख रहे हो ये है pen paper means offline. Offline कैसे पेपर होता है बताऊंगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, बट फिलहाल आप समझ लीजिए कि ऑफलाइन किन किन सब्जेक्ट का होगा। तो 15 मई को आप देखिए, इधर आपका क्या है, शिफ्ट दिया हुआ है, शिफ्ट ए वन है जो कि सुबह 10 बजे से 11 बजे तक चलेगा, मतलब एक घंटा आपको इसमें मिलेगा। ये पेपर कोड है और ये सब्जेक्ट है केमिस्ट्री, ठीक है, केमिस्ट्री का पेपर है आपका, ऑफलाइन होगा। ऐसे ही बायोलॉजी का पेपर भी आपका ऑफलाइन होगा, लेकिन बायोलॉजी में आपको 45 मिनट ही मिलेगा। ये देखिए आप, ठीक है, 12:15 से लेके और 1 बजे तक आपका पेपर चलेगा और ये बायोलॉजी का पेपर है। उसके बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पे जो है सेशन ब्रेक होगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए शिफ्ट टू ए है, वो आपकी 3 बजे से पौने चार तक है और इसमें इंग्लिश का है। अब देखिए इंग्लिश में क्या है, बहुत ही ज़्यादा फॉर्म फिल हुए है, चाहे आप जे एन यू में देख लो, चाहे आप बी एच यू में हिंदी इंग्लिश दोनों का है, बट इंग्लिश वाले भी अप्लाई करते हैं, ऐसा नहीं है हिंदी वाले ही करते हैं। इसके अलावा ड्यू है और भी बहुत सारी यूनिवर्सिटी है जो आपको एक तो इंग्लिश और एक जनरल टेस्ट, ये दोनों क्या है एलिजिबल, मतलब ये दोनों जो है आपको रखे हैं कि आपको इनका देना है तभी आपको एडमिशन मिलेगा। जैसे जे एन यू में आपको लेना है इंग्लिश और जनरल टेस्ट देना ही देना पड़ेगा। इफ्लू हो गया, विश्व भारती हो गई, जामिया है, वहाँ जनरल टेस्ट इंग्लिश मांगते हैं आपसे, जामिया में जनरल टेस्ट ज़्यादा मांगते हैं। तो इंग्लिश का भी आपका ऑफलाइन है और जनरल टेस्ट का भी आपका ऑफलाइन है। तो इंग्लिश का आपको पता चला 15 मई को ही इंग्लिश का भी है और जनरल टेस्ट का भी उसी दिन है आपका, ठीक है, इंग्लिश का भी उसी दिन है और जनरल टेस्ट का भी उसी दिन है। तो आपका काम एक ही दिन हो जाएगा, एक ही दिन में फ्री हो जाओगे। और इस साल एक चीज़ और है कि पहले क्या होता था, जैसे पिछले साल क्या था कि जनरल टेस्ट का पेपर आपके बहुत दिन चले थे, जैसे किसी का एक दिन हो गया, फिर किसी का दूसरे दिन हुआ, फिर किसी का तीसरे दिन, ऐसे करके लंबे टाइम तक चला था। लेकिन इस साल क्या किया है, एक ही दिन हो गया जनरल टेस्ट ख़त्म, ठीक है, एक ही पेपर होगा काम ख़त्म, इंग्लिश का एक ही पेपर काम ख़त्म, ठीक है। ऐसे इकोनॉमिक्स का होगा, एक ही पेपर होगा काम ख़त्म। तो इंग्लिश का हो गया आपका उसी दिन है, ठीक है, 3 बजे से पौने चार तक है, और ये जो है 5 बजे से लेकर 6 बजे तक है जनरल टेस्ट का, उसी दिन है आपका, ठीक है, एक ही दिन रखे गए।
फिर नीचे जो आपके 16 मई को, तो 16 मई को ये सारे हिंदी, फिजिक्स, मैथमेटिक्स, ज्योग्राफी वगैरह इनके हैं। 17 मई को फिर जो है आपके बिजनेस स्टडीज़ है, ये फिजिकल एजुकेशन वगैरह है, हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है, सोशोलॉजी है, इनके 18 मई को यहाँ पर दिए गए। तो ये सारे क्या है पेपर, ये है आपके ऑफलाइन मोड में। अब बात करते हैं ऑनलाइन मोड वाले। तो ये देखिए सारे ऑनलाइन मोड वाले, जिसमें मुझे ज़्यादातर लैंग्वेज वाले दिख रहे हैं। देखिए ये देखिए ये सारी लैंग्वेज है, तेलुगु, तमिल, फ्रेंच, नेपाली, सिंधी, ये सब रशियन वगैरह, ये सब क्या है लैंग्वेज है। पंजाबी, चाइनीज़, मराठी, ये सब क्या है आपके लैंग्वेज वाले हैं। ये आपके फर्स्ट मई को होने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पे संस्कृत वगैरह ये लैंग्वेज के हो गए, साइकोलॉजी है, ये देखिए कंप्यूटर साइंस वगैरह है, ये सब ऑनलाइन पेपर है आपके 24 तक चलेंगे। तो ये सारे क्या है, ये उनके शेड्यूल मिला है जो कि आपके 24 तक जो पेपर होने वाले हैं उन सब के आपके शेड्यूल जो है वो मिल गए हैं। तो ये वाले आपके क्या है, ये ऑफलाइन है और ये सारे ऑनलाइन है, जैसे पहले होते थे वैसे ही ये होने वाले हैं। तो I hope कि अब आपको क्लियर हो गया होगा एक्चुअली कैसे आपका जो है मतलब किन किन सब्जेक्ट का ऑनलाइन होगा और किन किन का ऑफलाइन होगा। अब ऑफलाइन कैसे पेपर होता है वो मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में हम लोग इतना ही बात करेंगे गाइस। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।